लोकसभा में नेता प्रतिपक्ष rahul gandhi के अमेरिका में दिए गए बयान को लेकर देश में बवाल मचा हुआ है। इसे लेकर बीजेपी जमकर आक्रामक मोड में है। अब बीजेपी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष CP Joshi ने rahul gandhi पर जमकर हमला बोला है। CP Joshi ने rahul gandhi के Passport रद्द किए जाने की मांग को लेकर लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को पत्र लिखा है। इस पत्र के बाद सियासत के बारे में जमकर उबाल है। वहीं CP Joshi के पत्र लिखने के बाद पीसीसी चीफ गोविंद सिंह Dotasara ने जोशी पर जवाबी हमला करते हुए उन्हें चापलूस बताया। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News। Congress नेता rahul gandhi के अमेरिका में दिए गए बयान के बाद सियासत गरमाई हुई है। बीजेपी नेता उन पर जमकर सियासी हमले कर रहे हैं। इस बीच राजस्थान बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष CP Joshi ने भी rahul gandhi पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने rahul gandhi के Passport रद्द किए जाने की मांग की है। इसे लेकर उन्होंने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को पत्र लिखा है। इस पत्र में उन्होंने rahul gandhi के Passport रद्द किए जाने के लिए तीन कारण बताए हैं। उन्होंने लोकसभा अध्यक्ष से आग्रह किया है कि इन तीन कारणों पर विचार करने के बाद rahul gandhi के Passport को रद्द किया जाना चाहिए। जो तीन कारण उन्होंने बताए हैं उसमें पहला कारण है, विदेश की धरती पर rahul gandhi के दिए बयान किसी भी तरह से एक जिम्मेदार भारतीय नागरिक के तौर पर सही नहीं है। दूसरा कारण है, rahul gandhi के बयान राजनीतिक नहीं बल्कि विशुद्ध तौर पर देश विरोधी गतिविधियों के दायरे में आते हैं जो उनके आचरण को संदिग्ध बनाते हैं। वहीं तीसरा और आखिरी कारण है, rahul gandhi के बयानों से देश की आंतरिक स्थिरता और सीमाओं की सुरक्षा के अलावा अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर भी असर पड़ सकता है, क्योंकि वो नेता विपक्ष पद का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। वहीं पीसीसी चीफ गोविंद सिंह Dotasara ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट कर लिखा, बीजेपी नेताओं की लोलुपता में चमचागिरी और चाटुकारिता की पराकाष्ठा पार करने की होड़ लगी हुई है। लोकसभा नेता प्रतिपक्ष rahul gandhi के लिए चित्तौड़गढ़ के बीजेपी सांसद द्वारा लोकसभा अध्यक्ष को पत्र लिखा गया और इसे वायरल कराया गया, जो इस बात का नमूना है। सही मायनों में ये पत्र कागजों का ढेर लगाकर पार्टी फॉर्म में अपनी उपस्थिति दर्ज कराना और संभावित मंत्रिमंडल विस्तार में अपनी पर्ची निकलवाने की सिफारिश से ज्यादा कुछ भी नहीं है। देश के लिए दो दो कुर्बानी देने वाले परिवार को बीजेपी नेता राष्ट्र का सम्मान और सुरक्षा ना सिखाएं। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News। शुक्रिया।